नमस्कार, अब तक हमने कौटिल्य के विचारों पर विस्तृत अध्ययन किया। आज हम इसके कंक्लूजन पार्ट पर अध्ययन करेंगे और देखेंगे कि राजनीतिक चिंतन को कौटिल्य का क्या योगदान या देन रही। प्राचीन भारतीय चिंतन के इतिहास में कौटिल्य का स्थान सर्वश्रेष्ठ है। <coughs> भारतीय राजनीतिक चिंतन को उनकी देन बहुआयामी एवं अत्यंत विशाल है। इस संबंध में कुछ विवरण निम्न प्रकार है। पहला है पूर्ववर्ती राजनीतिक चिंतन की रक्षा एवं व्याख्या। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में केवल उनके विचारों का ही विवरण नहीं मिलता, अपितु उन्होंने अपने से पहले के अनेक प्रमुख विचारकों के विचारों का उल्लेख किया है और उसकी व्याख्या भी की है। इस प्रकार से प्रमुख विचारकों में भारद्वाज, पिसुन, विशालातक्ष, व्यातवादी उसाना, दीर्घाचार्य आदि प्रमुख हैं। टी एन रामास्वामी कहते हैं कि अर्थशास्त्र कौटिल्य से पहले की रचनाओं में इधर उधर बिखरी हुई राजनीतिक बुद्धिमत्ता तथा शासन कौशल की कला एवं विज्ञान का सही अर्थ में संग्रह है, जिसका कौटिल्य ने शासन कला के एक प्रथम पृथक एवं विशिष्ट ज्ञान की स्थापना की कोशिश की है। दूसरा, राजनीतिक विचारों का चरम विकास। कौटिल्य ने अपने पूर्व के राजनीतिक विचारकों को अपने युग के संदर्भ में पूर्ण विकास किया है। अपनी इस विशेषता के कारण उन्हें प्राचीन भारतीय राजनीति शास्त्र का सर्वोत्तम विचारक कहा गया है। कौटिल्य ने प्राचीन भारतीय राजनीति के विभिन्न अंगों पर इतने विस्तार पूर्वक एवं सूक्ष्म रूप से लिखा है कि उनके बाद के अधिकांश विचारकों ने उन्हीं के विचारों का अनुकरण अथवा संक्षिप्तीकरण किया है। तीसरा, धर्म एवं नैतिकता से राजनीति के संबंधों की विशिष्ट व्याख्या। अर्थशास्त्र के विभिन्न स्थलों पर कौटिल्य ने धर्म एवं नैतिकता के साथ राजनीति के विभिन्न प्रकार के संबंधों को प्रकट किया है। उन्होंने सामान्यतः धर्म एवं नैतिकता के अनुसार राजा को प्रजा पालन का निर्देश दिया, किंतु इसके साथ ही धर्म व नैतिकता पर राजनीति की श्रेष्ठता को भी प्रकट किया है। उन्होंने धार्मिक संस्थाओं पर राजकीय नियंत्रण का समर्थन किया। राजाज्ञा व धर्मशास्त्र के विरोध होने पर राजाज्ञा को ही प्रमाण माना और राजनीतिक साथियों साध्यों की प्राप्ति के लिए अनैतिक साधनों को अपनाने का भी आग्रह किया, किंतु इससे यह निष्कर्ष निकालना उचित नहीं होगा कि कौटिल्य ने पूर्ण रूप से राजनीति व धर्म अथवा राजनीति व नैतिकता के पृथक्करण को स्वीकारा है। नेक्स्ट है इसमें सप्तांग राज्य का विशुद्ध विवरण। कौटिल्य ने प्राचीन भारतीय परंपरा अनुसार राज्य के सात अंगों स्वामी, अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, दंड मित्र का विशद विवरण किया। उन्होंने सप्तांग राज्य के प्रत्येक अंग की विस्तृत विवेचना की है। उन्होंने इन सभी अंगों के पारस्परिक व आपसी महत्व की दृष्टि से उनके वरीयता क्रम को भी प्रकट किया है और उनकी पारस्परिक निर्भरता को भलीभांति स्पष्ट किया है। उन्होंने प्रत्येक अंगों के व्यसनों का उल्लेख किया और यह बताया कि किस अंग के व्यसन, अस्वस्थता या कमी का अन्य अंगों की क्रियाशीलता पर क्या कुप्रभाव पड़ता है। नेक्स्ट है राजपद संबंधी देन। कौटिल्य ने राजा के विस्तृत अधिकारों, शक्तियों एवं उन महत्ताओं का प्रतिपादन किया। उन्होंने राजा को स्वामी कहकर भी वास्तव में उसे प्रजा सेवक ही माना है। राजा को समस्त शक्तियों एवं अधिकार प्रजा कल्याण के दायित्व की पूर्ति के लिए ही मिलने चाहिए। राजा के समस्त शासन अधिकार अंत में प्रजा के संतोष एवं सहमति पर ही आधारित होते हैं। कौटिल्य ने अनेक ऐसे राजाओं को उल्लेख किया जो असंतुष्ट व क्रोधित प्रजा द्वारा मार डाले गए। कौटिल्य ने राजा के साथ ही अमात्यों को भी राज्य रूपी गाड़ी का पहिया माना और बताया कि राजा को अमात्यों से परामर्श लेकर ही राज्य कार्य करना चाहिए। इसके साथ ही अमात्यों का भी यह दायित्व बताया कि वे राजा को कर्तव्य विमुख होने से रोके। कौटिल्य ने इस तथ्य को भी प्रकट किया कि दुष्ट प्रकृति अथवा आत्मसंपत्ति रहित राजा विशाल राज्य का स्वामी होकर भी अपने अमात्य द्वारा मारा जाता है अथवा शत्रु के अधीन हो जाता है। कौटिल्य ने ऐसे राजपद की अवधारणा प्रस्तुत की जिसकी विस्तृत शक्तियां विभिन्न कर्तव्यों एवं दायित्वों से मर्यादित हैं और उन्होंने निरंकुश व स्वेच्छाचारी राजतंत्र के स्थान पर ऐसे प्रजासेवी राजतंत्र की धारणा को प्रस्तुत किया जो प्रजा सुख को ही राजसुख मानता हो। नेक्स्ट है राज्य का विस्तृत प्रजा कल्याणकारी राज्य क्षेत्र। कौटिल्य ने राज्य का विस्तृत कार्य क्षेत्र बताया। राज्य के अनिवार्य कार्यों से लेकर प्रजा कल्याण के महत्व महान दायित्वों से संबंधित बताया। राज्य सामाजिक, धार्मिक, नैतिक, आर्थिक सभी क्षेत्रों से संबंधित प्रजा कल्याण के कार्य करता है। यह कृषि व व्यापार के विकास में सहयोग देता है। कृषि की हानिकारक कीटों और मनुष्य की हिंसक पशुओं, अकाल, बाढ़, अग्नि, महामारी आदि से रक्षा करता है। कौटिल्य का राज्य प्रजाजन के शारीरिक स्वास्थ्य, शिक्षा और नैतिक विकास के भी कार्य करता है और प्रजा के धर्म एवं संस्कृति की रक्षा के प्रयास करता है। सातवां है विस्तृत व व्यवस्थित प्रशासनिक प्रणाली। राज्य के विस्तृत प्रजासेवी कार्यों के अनुरूप ही कौटिल्य ने एक विस्तृत व व्यवस्थित प्रशासन प्रणाली का विवरण प्रस्तुत किया है।
उन्होंने राज्य के संपूर्ण प्रशासन को 18 तीर्थों या भागों में विभाजित किया है और इन तीर्थों के श्रेष्ठ अधिकारियों के अधीन विभिन्न विभागाध्यक्षों, उनके सहायक भृत्यों व हीन भृत्यों तथा उनके चयन व नियुक्ति की पद्धतियों, वेतन व्यवस्था, पदोन्नति व पदोन्नति आदि के नियमों का उल्लेख किया है। इसके अलावा कौटिल्य ने कार्य कार्यालय पद्धति, अवकाश की व्यवस्था, सेवानिवृत्ति, मुआवजा आदि की व्यवस्था पर भी प्रकाश डाला है। उन्होंने राज्य भृत्यों या कर्मचारियों की आचार संहिता का निर्धारण किया है और राज्य भृत्यों के नियंत्रण की समस्या पर भी गहन विचार किया है। आठवां है आर्थिक विचार संबंधी देन. प्राचीन भारतीय चिंतन में कौटिल्य अर्थशास्त्र राजकीय व सार्वजनिक दृष्टि से राज्य की अर्थव्यवस्था के अध्ययन का पहला गंभीर प्रयत्न है। इस ग्रंथ ने कृषि, सिंचाई, पशुपालन, व्यापार, वाणिज्य, खान, वन आदि से संबंधित आर्थिक विवेचना प्रस्तुत की है। इसने कर कर प्रणाली के बारे में संतुलित विचार प्रस्तुत किए और इस तथ्य पर बल दिया कि नए उद्योगों को राज्य का संरक्षण मिलना चाहिए तथा राज्य हित को ध्यान में रखकर ही आयात व निर्यात की नीति को तय किया जाना चाहिए। राज्य को सार्वजनिक हित में स्वयं उद्योगों का संचालन करना चाहिए तथा प्रजा के कमजोर व असहाय वर्गों को रोजगार देने के अवसर देने चाहिए। कौटिल्य ने सार्वजनिक हित में राज्य द्वारा लाभ, मजदूरी व मूल्य के नियंत्रण का भी समर्थन किया और राजा को निर्देश दिया कि वे ऐसे आर्थिक कार्यों को प्रोत्साहन नहीं दे जो प्रत्यक्ष रूप से कोष की वृद्धि में तो सहायक हों, किंतु प्रजाजन के में अनैतिकता को बढ़ाने वाले हों। उन्होंने सार्वजनिक वित्त के अनुशिक्षण की राष्ट्रीय प्रणाली को प्रस्तुत किया। नेक्स्ट है सामाजिक विचार संबंधी देन. यद्यपि कौटिल्य ने समाज के संगठन का आधार वर्ण व्यवस्था को स्वीकारा है, किंतु उन्होंने वर्ण के आधार पर राजनीतिक व नागरिक जीवन में असमानता के सिद्धांत का समर्थन नहीं किया। उन्होंने शूद्र को भी आर्य समुदाय का अंग माना है और सभी वर्णों के व्यक्तियों के समान राजनीतिक नागरिक अधिकारों का समर्थन किया है। वास्तव में उन्होंने वर्ण व्यवस्था को श्रम विभाजन के सिद्धांत के रूप में स्वीकारा है और उनका मत है कि किसी वर्ण का व्यक्ति अपने परंपरागत कार्य का अकारण त्याग नहीं करे, क्योंकि इससे अंत में समाज को हानि होती है। कौटिल्य ने विवाह, तलाक, वेश्यावृत्ति, मदिरापान, जुआ, दास प्रथा आदि के विषय में यथार्थवादी ढंग से विचार किया है और इनमें निहित दोषों को सीमित करने के लिए राजकीय नियंत्रण का समर्थन किया है। सामाजिक विषय में कौटिल्य ने मनु की तुलना में उदारवादी हैं और राजकीय हस्तक्षेप द्वारा कुप्रथाओं को रोकने के समर्थक भी प्रतीत होते हैं।
दसवां है न्याय व दंड संबंधी विचार। कौटिल्य ने न्याय का प्रमुख उद्देश्य समाज कंटकों तथा अपराधी प्रवृत्ति के व्यक्तियों से सामान्य प्रजाजन के जीवन की रक्षा बताया। उन्होंने दो प्रकार के न्यायालय, धर्मस्थीय तथा कंटक शोधक, जो सामान्य रूप से क्रमशः दीवानी व फौजदारी मुकदमों से संबंधित न्यायालय। उन्होंने न्यायालय के संगठन, न्यायाधीशों की नियुक्ति, न्याय की प्रक्रिया, अपील आदि पर विस्तृत प्रकाश डाला है और वादी, प्रतिवादी, साक्षी आदि के अधिकारों को स्पष्ट रूप से वर्णित किया है। कौटिल्य की मान्यता है कि अपराध करने पर सभी व्यक्ति दंडनीय होते हैं। उन्होंने दंड के उद्देश्य तथा दंड की प्रकृति, मात्रा एवं प्रकार पर भी गंभीर विवेचना की है। कौटिल्य का मत है कि अपराध के अनुसार ही दंड का निश्चय किया जाना चाहिए और उन्होंने अपनी दंड व्यवस्था में वर्ण के आधार पर भेदभाव को यथासंभव महत्व नहीं दिया है। परराष्ट्र संबंधों के क्षेत्र में देन. कौटिल्य ने राज्य की रक्षा तथा इसके विस्तार की यथार्थवादी समस्या के प्रसंग में परराष्ट्र संबंधों पर विवेकपूर्ण ढंग से विचार किया है। उन्होंने राष्ट्रमंडल, षटगुण नीति और नीति के चार उपाय, दूत प्रणाली, गुप्तचर व्यवस्था आदि पर इतने विस्तार से एवं सूक्ष्म दृष्टि से विचार किया है कि उनके बाद के विचारक इसमें कुछ भी नया जोड़ने में असमर्थ रहे। अर्थशास्त्र में उपलब्ध समस्त विवरण में अनेक ऐसी मान्यताएँ निहित हैं जिनका आज भी महत्व है, जैसे राज्य की विदेश नीति का निर्धारण राजहित के आधार पर किया जाना चाहिए। परराष्ट्र संबंधों के निर्धारण में राज्यों की आपसी शक्ति स्थिति का विशेष महत्व होता है। राज्यों को अपने विवादों के हल में युद्ध को अंतिम साधन के रूप में अपनाना चाहिए। राजदूत अपने राजा या सरकार के प्रतिनिधि होते हैं, इसलिए अबद्ध होते हैं। युद्ध में नागरिकों पर आक्रमण नहीं किया जाना चाहिए। युद्ध में बंदी सैनिकों के साथ अमानवीय व्यवहार नहीं किया जाना चाहिए तथा घायल सैनिकों की चिकित्सा की जानी चाहिए। युद्ध में पराजित राज्य के प्रति मानवीय व्यवहार किया जाना चाहिए आदि। लास्ट है इसमें, अर्थशास्त्र में आधुनिक प्रवृत्तियाँ बीज रूप में हैं। अनेक विद्वानों का मत है कि कौटिल्य के चिंतन में अनेक ऐसे विचार व धारणाएँ सूक्ष्म रूप में मौजूद हैं जो अपने विकसित रूप में आधुनिक राजनीतिक चिंतन का अभिन्न अंग दिख पड़ती हैं। कौटिल्य ने धर्म नीति से राजनीति का पूर्ण पृथक्करण नहीं किया है, किंतु अन्य प्राचीन भारतीय चिंतकों की तुलना में कौटिल्य के चिंतन में यह प्रवृत्ति स्पष्ट रूप से मौजूद है जो आधुनिक युग के अनुरूप है। इसी प्रकार कौटिल्य ने स्पष्ट रूप से धर्मनिरपेक्ष राज्य की धारणा को प्रस्तुत नहीं किया है, किंतु धार्मिक सहिष्णुता तथा धर्मशास्त्र पर दंड नीति राजनीति की श्रेष्ठता को अवश्य स्वीकारा है, जो धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना की आवश्यक पूर्व शर्त है।
उन्होंने कानून के क्षेत्र में धर्मशास्त्र पर राजाज्ञा को वरीयता दी है, जो कानूनी प्रभुसत्ता धर तथा धर्मनिरपेक्ष राज्य की आधुनिक अवधारणा के अनुरूप है। कौटिल्य ने राजनीति व अर्थशास्त्र की घनिष्ठता को स्वीकारा है और प्रजाजन में संपदा के उचित विवरण की आवश्यकता पर बल दिया। ये दोनों मान्यताएं आधुनिक युग की पूर्वगामी हैं। कौटिल्य के इस विचार से आधुनिक लोक कल्याणकारी राज्य की धारणा बीज रूप में निहित है कि राज्य व राजा अथवा शासन प्रजा कल्याण का साधन मात्र होते हैं। इसी प्रकार कौटिल्य ने परराष्ट्र संबंधों के निर्धारण में अपने राज्य के हित एवं शक्ति के तत्व को अधिक महत्व दिया है। उपरोक्त विवरण से यह स्पष्ट है कि प्राचीन भारतीय चिंतन के विकास में कौटिल्य का योगदान अनुपम है। सालेटोर के अनुसार प्राचीन भारतीय राजनीतिक विचारधाराओं में सबसे अधिक ध्यान देने योग्य विचारधारा कौटिल्य की है। वस्तुतः प्राचीन भारतीय नहीं, विश्व स्तर के प्राचीन राजनीतिक विचारकों में भी कौटिल्य का स्थान अग्रगण्य है। अरस्तु व कौटिल्य लगभग समकालीन है और उनके बीच समानता व असमानता के तत्व दिख पड़ते हैं। अनेक बार कौटिल्य के चिंतन की तुलना सोलहवीं सदी के चिंतक मैकियावेली से भी की जाती है। हालांकि कौटिल्य मैकियावेली की तरह न तो संकीर्ण है और न ही नैतिकता विहीन है। कौटिल्य की एक महान विशेषता यह है कि उन्होंने जिन राजनीतिक विचारों को प्रस्तुत किया है, उनके आधार पर एक विशाल एवं श्रेष्ठ साम्राज्य की स्थापना में भी सफलता पाई। बी डी केला कहते हैं कि कौटिल्य अवश्य ही हमारे अभिमान का कारण है। Thank you.